Hello and welcome to EWAS. आप सभी प्यारे साथियों का स्वागत, अभिनंदन व वंदन। प्यारे साथियों, आज जैसा कि आप सभी को पता है कि सीजीएल यानी कि कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल का जो प्री एग्जाम है टीयर वन, वो प्रारंभ हो चुका है और उसी को लेकर के आज एक मॉक टेस्ट है। और ये मॉक टेस्ट ना केवल सीजीएल के लिए अपितु TGT, PGT, एलटी, केवीएस सभी एस्पायरेंट्स के लिए इक्वली यूजफुल होगा। Download EWAS app from Google Play Store. Let's commence. बहुत ही ध्यान से जवाब करिएगा और आप अंत में अपना स्कोर जरूर बताइएगा। <clears throat> ये रहा पहला क्वेश्चन स्क्रीन पर। Choose the word which best expresses the meaning of the given word, यानी कि ये क्या कह रहा है इसको ध्यान से समझिए। सिनोनिम जानना चाहता है और वर्ड हमारा है लिबरिंथ। बहुत ही ध्यान से देखेंगे प्यारे साथियों, वर्ड क्या है लिबरिंथ। चलिए बताएं। ऑप्शंस इस प्रकार हैं, मेज, पाथ, स्काईक्रैपर, इम्पैसे। यहां पर आप सभी जानते हैं कि लिबरिंथ का मतलब होता है भूल भुलैया। The correct answer is maze. A is the right alternative. Next, choose the word. Question <clears throat> number two में थोड़ा डायरेक्शन ध्यान से देखिएगा my dear. एक एक क्वेश्चन अपने आप में महत्वपूर्ण है और ये मॉडल पेपर है। Choose the word which is opposite in meaning to the given word, यानी कि आपको एंटोनिम अपोजिट बताना है और वर्ड क्या है बैरन। आइए देखते हैं ऑप्शंस क्या हैं। Option A fertile, option B abundant, option C harsh और ऑप्शन डी फॉलो। तो प्यारे साथियों, बैरन मीन्स होता है बंजर और यहां पर अपोजिट बनेगा fertile. A is the right alternative. क्या होगा जी? सही जवाब होगा A. Question number three, choose the correctly spelled word. बहुत ही ध्यान से देखेंगे प्यारे साथियों, बिना एक भी मिनट एक भी सेकंड गंवाए आप लोग जवाब करिए। Choose the correctly spelled word. लीजिए क्वेश्चन आपके सामने है और आप रिप्लाई करेंगे। प्यारे साथियों, misogynous, M I S O G Y N O U S, correct answer is A. आपका ऑप्शन सॉरी बी करेक्ट है। और इसको थोड़ा समझने की जरूरत है कि मिसो का मतलब यानी कि मिज का मतलब होता है टू हेट। क्या होता है? To hate. और जाइन जी वाई एन ई ये लैटिन का वर्ड है जिसका मतलब होता है वुमन। और इस पूरे का अर्थ यदि देखें कि मीनिंग क्या हो गया तो मीनिंग हो जाएगा महिलाओं से द्वेष या महिलाओं से घृणा संबंधित, क्योंकि एडजेक्टिव है। क्वेश्चन नंबर फोर स्क्रीन पर आपके सामने, find out which part of a sentence has an error. Question को पहले समझा करिए। करा find out which part of the sentence has an error, जिसे हिंदुस्तान की वादियों में स्पॉटिंग एरर के नाम से जानते हैं, ये वही है। If you permit me to speak the truth, I shall state without hesitation that you have done a mistake. प्यारे साथियों, समझ करके आंसर करिएगा। बड़ा ही जोरदार शानदार क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चन आपके क्वेश्चन पेपर में जरूर मिलेंगे। यहाँ पर हमारे सभी साथी मिला जुला मिली जुली प्रतिक्रिया है, कुछ लोग ए बी सी डी सब लगा रहे हैं, लेकिन ध्यान दो, जब मिस्टेक की बात की जाए तो मिस्टेक के लिए एप्रोप्रिएट वर्ड डन नहीं होगा, क्या होगा? कमिटेड हो जाएगा। You have committed a mistake, और यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन आपका क्या बनेगा? सी बनेगा। C is the right alternative. Next question की ओर चलें। Next, I succeeded persuading him to come with me only after hours of argument. Question number five, बहुत ही ध्यान से देखिए। आई सक्सीडेड परसुएडिंग हिम, तो सक्सीड के बाद में कौन सा प्रेपोजिशन आता है? सक्सीड इन डूइंग समथिंग, यानी कि यहां पर प्यारे साथियों क्या लगेगा? आप सभी लोग बताएंगे कि क्या होना चाहिए। तो निश्चित तौर पर सक्सीड के बाद इन लगेगा और ऑप्शन बनेगा A, succeed in persuading. Question number six, vermin does not harm to crops. लीजिए रिप्लाई करिए। प्यारे साथियों, कुछ ऐसे नाउन्स हुआ करते हैं जो देखने में तो सिंगुलर लगते हैं लेकिन वास्तव में ये प्लूरल होते हैं, ऑलवेज यूज्ड इन प्लूरल। उनमें से एक है वर्मिन, और आप सभी जानते हैं कि वर्मिन का प्रयोग प्लूरल नंबर में होता है, तो डज नहीं डू आएगा। Correct option is B. I hope कि आपको क्वेश्चंस पसंद आ रहे होंगे और ये वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक करते चलें। क्वेश्चन सेवन टू नाइन में डायरेक्शन देखें। Choose the correct alternative. The police is on his activities, keeping an eye, keeping watchful eyes, keeping both eyes, keeping one eye. बड़ा गजब का क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन <clears throat> फ्रेजल मिस्टेक है इसमें। आपको यदि सही फ्रेज पता है तो जल्दी से आंसर करिए। My dear, keep an eye का मतलब होता है नजर रखना, ध्यान रखना। A is the right alternative. The correct option is A, keeping an eye.
Are you stamp collecting interested. अच्छा प्यारे साथियों, आपको प्रेपोजिशन जरूर याद होगा कि कौन सा प्रेपोजिशन यूज करते हैं इंटरेस्टेड के बाद। <clears throat> सभी साथी बताएं फटाफट, <clears throat> तेजी से रिप्लाई करें। आप सभी लोग बहुत सही आंसर कर रहे हैं। इंटरेस्टेड के बाद इन लगाते हैं। The correct option is B. Next question number 9, your report my statement confirms, confirming, confirms. तो भाई आपकी जो रिपोर्ट है ना मेरे बयान की क्या करेगी, समर्थन, पुष्टि, तो कंफर्म्स हो जाएगा। कंफर्म मीन्स पुष्टि करना। Correct alternative is C. Next, choose the alternative which best expresses the meaning of the idiom. Yes, आपके सामने एक बहुत ही बेहतरीन ईडियम है और ईडियम है टू गेट कोल्ड फीट। मतलब थोड़ा समझो, करा टू गेट कोल्ड फीट, अगर सीधा अर्थ निकालोगे तो मतलब पैर ठंडे हो जाना है। ड्रेंच्ड गीला, फियर, फेलिसिटेट, फीवर। प्यारे साथियों, टू गेट कोल्ड फीट यह एक ईडियम है, सीधा मीनिंग नहीं निकालना, समझ सोच के जवाब देना। और यहां पर करेक्ट आंसर है fear. Yes, B is the right option. Question number 11, beside the mark. लीजिए क्वेश्चन आपके सामने है, बिसाइड द मार्क, इस ईडियम का मीनिंग आपको बताना है। Perfect, not to the point, relevant, charming. 11 number में रिप्लाई करें। बिसाइड द मार्क का मतलब है नॉट टू द पॉइंट, जो सटीक ना हो। B is the right option. On tenterhooks, idiom क्या है? On tenterhooks, happy and excited, in suspense and anxiety, angry and irritated, surprised and shocked. सभी लोग रिप्लाई करेंगे 12 नंबर में। चाहे आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आपके लिए क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। Correct answer is B, in suspend, in suspense and anxiety. <clears throat> देखो, ऑन टेंटर हुक्स का मतलब है संदेह में होना या एंग्जाइटी यानी कि चिंता के भाव में होना। करेक्ट ऑप्शन इज बी। <clears throat> हाँ, मौसम का असर है और कोई बात नहीं है। Choose the one which can be substituted for the given word. आप देखेंगे वन वर्ड सब्सटीट्यूशन का क्वेश्चन है आपके सामने और क्वेश्चन क्या कह रहा है, property inherited from one's father और एंसेस्टर्स।
Patrimony, mercenary, hereditary, aristocracy. My dear, कह रहा है क्वेश्चन कि ऐसी प्रॉपर्टी जो किसी को उसके पिता अथवा पूर्वजों से प्राप्त होती है उसे हिंदी भाषा में पैट्री, ओ, सॉरी, पैतृक संपत्ति कहेंगे और इंग्लिश में पैट्रीमनी कहेंगे। A is the correct option. Next, a person who is womanish in his habit, एक ऐसा आदमी जो अपनी आदतों से महिलाना हो, मतलब महिलाओं जैसा हो। फेमिनिस्ट, फिलोजिनिस्ट, इफेमिनेट, फेमिनिन। लगाइए जवाब करिए 14 नंबर में। करेक्ट अल्टरनेटिव क्या होगा? Effeminate, C is the right option. Effeminate का मतलब होता है स्त्रैण। अगर हिंदी में बात करें तो इसे हम बोलेंगे स्त्रैण, और स्त्रैण का मतलब है स्त्रियों के जैसा, सो कॉल्ड पुरुष। One who is converted from one religion to another, बहुत ही ध्यान से देखिएगा, one who is converted from one religion to another, जो अपने धर्म को परिवर्तित कर ले, एक धर्म को छोड़कर दूसरे धर्म में आ जाए। पिलग्रिम, पॉलिथिस्ट, प्रोजलाइट, प्रोसबाइट, प्रेसबाइट। तो यहां पर तो बड़ा ही शानदार ऑप्शन है। करेक्ट ऑप्शन क्या है जी? Proselyte, C is the right alternative, धर्म परिवर्तन करने वाला। Improve the sentence if required, यानी कि इंप्रूवमेंट ऑफ द सेंटेंस, बहुत ही ध्यान से देखिएगा। Do you have some sugar, क्या आपके पास कुछ चीनी है? तो हम एनी शुगर लगाएं, लिटिल शुगर लगाएं कि स्मॉल शुगर? देखो सीधे सीधे बात करो कि जब आप एनी का प्रयोग करते हो तो वह नेगेटिव देता है और सम अर्थ देता है पॉजिटिव, लेकिन इंटरोगेटिव सेंटेंस में यदि एक्सपेक्टेड आंसर क्या हो, नेगेटिव हो, तो हमें सम के स्थान पर शुगर, सॉरी एनी लगाना चाहिए। यहाँ एनी शुगर हो जाएगा। Correct alternative is A. 16 में do you have any sugar, क्या तुम्हारे पास कुछ चीनी है? Next, Iago lied to Othello about his wife, ले लेट लेन नो इंप्रूवमेंट। यहां आपको देखना है कि इयागो ने ऑथेलो से झूठ बोला अपनी पत्नी के विषय में, तो लाई लाइड लाइड एकदम सही आंसर है और करेक्ट आंसर क्या बनेगा? No improvement, D is the right alternative. It is not possible to tell the entire story in nutshell. My dear, क्या इन नटसेल होता है या कुछ और होता है? तो ऑप्शंस लीजिए, in a nutshell, in the nut, in a shell. Correct क्या बनेगा? इन अ नटसेल, जिसका मतलब प्यारे साथियों होता है संक्षिप्त रूप में। A is the right alternative.
It is all but same to me whether I am transferred to Mumbai or Kolkata. All but same, क्या ये फ्रेज सही है? ऑल और same, all the same, all one. तो यहाँ पर सेंस के अकॉर्डिंग, अर्थ के अकॉर्डिंग, भाव के अकॉर्डिंग क्या होगा? इट इज ऑल वन, जिसका मतलब होता है एक ही बात होना। मेरे लिए एक ही बात है, चाहे मेरा ट्रांसफर मुंबई हो जाए या Kolkata. Despite his father's financial assistance, he was always hard up. अच्छा, hard in, hard up, hard out, इसी को तो फ्रेजल कहते हैं ना। अब यहाँ फ्रेजल मिस्टेक है माय डियर, हार्ड ऑन नहीं होता, हार्ड अप होता है, और जिसका मीनिंग क्या होता है यह समझना बहुत जरूरी है। मुश्किल से गुजर बसर करना, मुश्किल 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 से गुजारा करना, गुजारा करना, भूल चूक लेनी देनी। B is the right answer. एक छोटा सा पैसेज पढ़ूंगा और जहां पर इंपॉर्टेंट चीजें मिलेंगी उसे हम लोग अंडरलाइन करते चलेंगे। Even the majority of elders turn their homes into hives of worry as they have too little to do in too much time. Both who have retired thus find retirement tiresome. यहाँ कह रहा है कि जो लोग रिटायर हो जाते हैं उनका रिटायरमेंट थकाऊ हो जाता है। कब? When hobbies instead could have turned it into a period of creativity and contentment. Contentment. This common problem of inability to utilize leisure, leisure means फुर्सत का समय, pleasurably and profitably is not restricted to Indians. In fact, Japanese are the worst sufferers. Their weekends, rather than increase their enjoyment of life, have wreaked havoc. कहर बरपाना होता है, wreaked havoc याद रखेंगे, on their health and happiness. Unable to while away the long unstructured hours, many of them have become addicts. Addict समझते हो, व्यसनी है ना, अडिक्ट। जैसे कॉफी ना मिली, चाय ना मिली, सर दर्द होने लगे, मतलब आप अडिक्ट हो चुके हो। अडिक्ट्स टू कॉफी और हार्ड लिकर, लिकर मीन्स शराब, शराब के कुछ लोग अडिक्ट्स हो जाते हैं। And have even taken to gambling, और जुआ भी खेलने लगते हैं। How has this society malady come about? Ironically the syllabus loaded education system is the main culprit. Culprit means अपराधी या दोषी। It, it places It places a heavy workload on children and youth, laying emphasis as it does not memory rather than intelligence. Questions देखिएगा। Why do a majority of retired elders find retirement tiresome? Question क्या कह रहा है इसको समझेंगे। कह रहा है कि जो मेजॉरिटी ऑफ रिटायर्ड जो बुजुर्ग लोग हैं वो थकाऊ क्यों महसूस करने लगते हैं? Because their homes have been turned into hives of worry, because they do not have hobbies to utilize their free time, because they had nothing to do, because they had plenty of free time. Correct option is B, because they do not have hobbies to utilize their free time. क्योंकि जो, क्योंकि जो उनके पास फ्री समय है उसको यूटिलाइज करने का टाइम नहीं होता। How have the Japanese benefited from their weekends? जो जापान के लोग हैं कैसे अपने वीकेंड को से लाभ उठाते हैं? They have increased enjoyment in life, they enjoy health and happiness, they use their free time to increase their enjoyment, they become addicts to coffee और हार्ड लिकर एंड गैम्बलिंग। आपने पैसेज में पढ़ा है और करेक्ट आंसर क्या होगा? डी होगा। वे एडिक्ट हो जाते हैं, व्यसनी हो जाते हैं इन चीज़ों को, हार्ड लिकर लेने लगते हैं। लोग कहते हैं ना वीकेंड है चलो एंजॉय कर लेते हैं। The syllabus loaded education system, ये आज की जो शिक्षा व्यवस्था है इसमें बड़ा बड़ा सिलेबस है, क्लास वन के बच्चों को भी फर्स्ट क्लास में लंबा लंबा सिलेबस हो जाता है। तो ये क्या कर रहा है? Places a heavy burden on the youth, ensures that parents pay attention to the development of children, lays emphasis on intelligence, gives students a lot of free time. क्या करता है? हम्म, बताएंगे 23 में रिप्लाई करिएगा। <clears throat> हाँ, जो हमारे युवा वर्ग हैं उस पर क्या करता है? भारी लोड है, लाद दे रहा है। A option. The author thinks that authorities are more appreciative of the syllabus loaded education system. Hobbies play an important role in changing the unfortunate situation. Co-curric-, uh, co-curricular activities are discouraged. Only Indians suffer from inability to utilize leisure. यहाँ पर आप सभी लोग रिप्लाई करेंगे। और अगर हम बात करें यहाँ बी ऑप्शन की, hobbies play an important role in changing the unfortunate situations, तो ये करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 25 में चलेंगे और ये कहता है कि the passage tells us that, ये पैसेज हमें बताता है hobbies are a waste of time, hobbies play a crucial role in physical and mental development, hobbies wreak havoc on man's health and happiness, hobbies can turn us into addicts of coffee, liquor और गैम्बलिंग। बताएंगे क्वेश्चन नंबर 25 में। हॉबीज जो होती हैं ना, ये हमारी ज़िंदगी में क्रूशियल यानी कि महत्वपूर्ण रोल अदा करती हैं। करेक्ट आंसर इज बी। और इस तरीके से आप लोगों ने रिप्लाई किया। याद रखिएगा ये जो सेगमेंट है आपका कॉम्प्रहेंशन का सेगमेंट, यहाँ से कभी आपसे पैसेज पूछता है और कभी-कभी आपसे एक क्लोज टेस्ट भी पूछ लेता है। तो इस बात का ख्याल आपको रहना चाहिए कि दोनों चीज़ें आपको तैयार करके जाना है। और यदि आप लोगों के कमेंट्स आएंगे तो एक हम ऐसा भी मॉक टेस्ट ले आएंगे जिसमें क्या होगा, सीटी यानी कि क्लोज टेस्ट रहेगा। आप सभी साथी जो भी इसका पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं वो Telegram Channel सर्च कर लें एट द रेट ewas राज और उसको ज्वाइन कर लें, वहाँ पर आपको इसका पीडीएफ सेंड कर दिया जाएगा। Thank you for watching, take care.